हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका शानदार english story में। दोस्तों हमेशा की तरह इस english story का भी हिंदी में ट्रांसलेशन देखेंगे, ठीक है, यानी कि इस english story का English to Hindi translation. Okay, और मैं ऐसा करता हूँ कि डेली इस प्रकार के English टू हिंदी ट्रांसलेशन से आप चाहे तो अपने English लैंग्वेज को इम्प्रूव कर सकते हैं। English speaking हो या फिर communicationskills, आप उसे इम्प्रूव ला सकते हैं। Okay, so without waste time let's get start the video and let's see what's in the story. तो इस स्टोरी का शीर्षक ये है, टाइटल sand and stone, ठीक है, बालू और पत्थर। ओके, बालू और पत्थर। आगे देखते हैं इस स्टोरी में क्या है। John and James, John and James were best friend. Were मतलब थे, बेस्ट फ्रेंड यानी कि सबसे अच्छे दोस्त, ठीक है। John and James, John and James were best friend, बहुत अच्छे दोस्त थे। दे फाउट, वे लड़े, फॉर मेनी रीजंस, कई कारणों से, ठीक है, फॉर मेनी रीजंस, कई कारणों से वे लड़े। बट नेवर गेव अप, परंतु कभी नहीं छोड़ी, देयर फ्रेंडशिप, अपनी रिश्ता, सॉरी अपनी दोस्ती, ठीक है। बट नेवर गिव अप, परंतु कभी नहीं छोड़ी, देयर फ्रेंडशिप, अपनी दोस्ती। दे वेंट, वे गए, in search of a job, एक जॉब की तलाश में। They went in search of job, एक जॉब की तलाश में वे गए। एंड विजिटेड मेनी प्लेसेस, और, और घूमे फिरे या फिर दर्शन किए या फिर दौरा किए, मेनी प्लेसेस, बहुत सी जगह, टू अर्न सम मनी, ठीक है, कुछ पैसे कमाने के लिए, ठीक है, मतलब कुछ पैसे कमाने के लिए वे बहुत सारे जगहों पर दौरा किए और जॉब ढूँढने के लिए कई जगहों पे वे गए, गए भी। They passed through various places, ठीक है, दे पास्ड, वे गुजरे, थ्रू वेरियस यानी कि बहुत सारे प्लेसेस यानी कि जगहों से, ठीक है, वे, वे बहुत सारे जगहों से गुजरे। और किन किन जगहों से गुजरे तो वो ये है विलेज, गांव, कस्बे, टाउन्स यानी कि शहर, फॉरेस्ट, जंगल, एंड बीचेस यानी कि समुद्र तटों से, ठीक है। बीचेस का मतलब होता है समुद्र तट, ठीक है, यानी कि जब वे गुजर रहे थे so they passed through various places, वे गुजरे थ्रू वेरियस मतलब कई सारे जगहों से, ठीक है, किन किन जगहों से मैंने बतलाया, गांव, शहर, जंगल और समुद्र के तटों से वे लोग गुजरे। दे सपोर्टेड, ठीक है, सपोर्टेड, वे, वे लोग एक समर्थन किए, ईच अदर, एक दूसरे का, ठीक है, दे सपोर्टेड ईच अदर, वे लोग एक दूसरे का समर्थन किए थ्रू आउट देयर जर्नी, ठीक है, अपनी या, पूरी यात्रा में, ठीक है, अपनी पूरी यात्रा में, अपनी पूरी यात्रा में वे एक दूसरे का समर्थन किए। वन डे, एक दिन, दे रिच्ड, वे पहुंच गए, ए डेजर्ट यानी कि मरुस्थल में, ठीक है, one day they reached a desert, एक दिन वे मरुस्थल में पहुंच गए। They had a very little food and water, ठीक है, दे हैड उनके पास थी, ए वेरी लिटिल फूड, एक बहुत कम भोजन और पानी, ठीक है, उनके पास बहुत कम भोजन और पानी थे। जॉन सेड, ठीक है, जॉन ने कहा डैट कि they should save the food and water, ठीक है, जॉन ने कहा कि They should उन्हें चाहिए save the food and water, ठीक है, भोजन और पानी को बचाना, ठीक है, उन्हें भोजन और पानी को बचाने चाहिए, ठीक है। फॉर लेटर यूज, ध्यान दीजिएगा लेटर का मतलब होता है बाद में, यहाँ पे वो पत्र वाले लेटर नहीं है, यहाँ पे L A T E R later है, यानी कि बाद में, यूज का मतलब है उपयोग, ठीक है। फॉर लेटर यूज, बाद में उपयोग के लिए भोजन और पानी को बचाने चाहिए, ठीक है, उन्हें बचाने चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, हाउएवर हालांकि जेम्स डिसएग्री, ध्यान दीजिएगा एग्री का मतलब सहमत और डिसएग्री का मतलब हो गया असहमत, ठीक है, और ईडी लग गया है तो मतलब असहमत था, ठीक है। हाउएवर हालांकि जेम्स डिसएग्रीड, जेम्स असहमत था। ही वांटेड टू ड्रिंक, वह पीना चाहता था, वाटर यानी कि पानी, he wanted to drink water, वह पानी पीना चाहता था। As he was very thirsty, जब वह बहुत ज़्यादा प्यासा था, थर्स्टी का मतलब क्या होता है, T H I R S T I, thirsty का मतलब प्यासा, ठीक है, जब वह था बहुत प्यासा, दे क्वारल्ड, ठीक है, वे झगड़ने लगे, वे झगड़ने लगे विथ ईच अदर, एक दूसरे के साथ या फिर आपस में, ठीक है, एक दूसरे के साथ या फिर आपस में, वे दे क्वारल्ड, वे झगड़ने लगे, फॉर वाटर, पानी के लिए, ठीक है, पानी के लिए वे एक दूसरे से झगड़ने लगे, ठीक है। जॉन स्लैप्ड जेम, ठीक है, जॉन ने स्लैप्ड का मतलब होता है थप्पड़ मारना, ठीक है, और रेडी लग गया तो फास्ट इसमें चला जाएगा। सो जॉन्स ने जेम को थप्पड़ मारा, ठीक है, जॉन ने जेम को थप्पड़ मारा। एंड they walked, और वे चले गए, इन साइलेंस यानी कि शांति से, ठीक है, साइलेंस का मतलब होता है चुपचाप। They walked, वे चले गए, इन साइलेंस चुपचाप, ठीक है, वे चुपचाप चले गए। James wrote on the sand, ठीक है, जेम्स लिखा ऑन the sand बालू पर, ठीक है, जेम्स ने बालू पर लिखा, my best friend मेरा सबसे अच्छा दोस्त, ठीक है, my best friend मेरा सबसे अच्छा दोस्त, स्लैप्ड मी मुझे मारा, ठीक, सॉरी मुझे थप्पड़ मारा, ओके। फाइनली आखिरकार अंततः दे रीच्ड वे पहुँचे एन ओएसिस, सॉरी इसका उच्चारण मैं ठीक से नहीं कर पा रहा हूँ, O A S I S oasis, ठीक है, फाइनली वे ओएसिस पे पहुँचे। ध्यान दीजिएगा ओएसिस का मतलब होता है मरुधान, ठीक है, ओएसिस का मतलब होता है मरुधान, यानी कि अंततः वे और मरुधान पर पहुँचे, ओके। They were वे थे, वेरी हैप्पी बहुत खुश, दे वेयर वेरी हैप्पी वे बहुत खुश थे, and had a lot of funs in water, ठीक है, और पानी में, सॉरी ओके, इन वाटर पानी में ए लॉट ऑफ फन्स मतलब बहुत मज़े किए, ठीक है, had a fun of in a water, ठीक है, पानी में बहुत मौज मस्ती की, ओके। वाइल का मतलब होता है के दौरान, ठीक है, while they both were bathing, देखिए बाथ का मतलब स्नान और बाथिंग का मतलब है कि स्नान करते समय, ठीक है, दे बोथ वेयर, ठीक है, वाइल जब वे बोथ वेयर दोनों थे बाथिंग यानी कि स्नान करते हुए, ठीक है, जब वे दोनों स्नान कर रहे थे, James was a bite careless, James था ए बाइट केयरलेस थोड़ा सा लापरवाह, ठीक है, मतलब जेम्स थोड़ा लापरवाह हो गया। James was a bite careless, James थोड़ा थोड़ा लापरवाह हो गया। एंड बिगेन टू ड्राउन, ठीक है, और डूबने लगा। एंड बिगेन टू ड्राउन और डूबने लगा। जॉन रस्ट, ठीक है, रस्ट का मतलब क्या होता है कि भागना या फिर पास जाना। सो जॉन जो है to him, John rushed to him, John उसके पास गया, ठीक है, John rushed to him, John उसके पास गया एंड सेव्ड हिम और उसको बचा लिया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, जेम्स हग्ड his friend, देखिए हग्ड का मतलब होता है गले लगाना, ठीक है, जेम्स गले लगाया his friend अपने दोस्त को, एंड थैंक्ड और धन्यवाद दिया, थैंक्ड हिम और उसको धन्यवाद दिया। They had a little nap, ठीक है, उन्होंने थोड़ी झपकी ली, ठीक है, they had a little nap, थोड़ी झपकी उन्होंने ली, ठीक है, मतलब जो है बचाने के बाद क्या हुआ कि जेम्स जो है अपने दोस्त को धन्यवाद दिया और वे उसके बाद क्या हुआ कि थोड़े वे लोग झपकी भी लिए। एंड और decided to leave the place, ठीक है, और जगह छोड़ने का फैसला किया। एंड डिसाइडेड और फैसला किया, टू लीव छोड़ने का, प्लेस यानी कि जगह, ठीक है, जगह छोड़ने का यानी कि जगह छोड़कर जाने का फैसला किया। When they were about to leave, जब वे थे, when they were जब वे थे, अबाउट टू लीव यानी कि छोड़ने के लिए, ठीक है, जब वे छोड़ने के लिए थे, जेम्स कार्वेड, जेम्स उकेरा, ठीक है, something on the rock, rock का मतलब क्या कहता है पहाड़, ठीक है, पहाड़ों पर कुछ उकेरा, देखो उकेरा का मतलब क्या है कुछ लिखा या फिर कुछ ऐसे करके उकेरा, ठीक है, यानी कि जेम्स कुछ उकेरा, ठीक है, जेम्स उकेरा कुछ पहाड़ों पे। आगे देख, it was my best friend saved my life, ठीक है, it was my best friend, यह मेरे सबसे अच्छे दोस्त, सेव्ड my life मेरे जीवन को बचाया, ठीक है, मेरे सबसे अच्छे दोस्त मेरे जीवन को बचाया, ऐसा जो है उसने पहाड़ों पर लिखा उकेरा। कौन लिखा? जेम्स ने। He said to John, उसने उसने कहा टू जॉन यानी कि जॉन से, when you slapped मी, ठीक है, जब तुमने मुझे थप्पड़ मारा था, when you जब तुम, स्लैप्ड मी मुझे थप्पड़ मारा, I recorded it on sand, ठीक है, मैंने इसे रिकॉर्ड किया, दर्ज किया, ऑन the sand बालू पे, ठीक है, मैंने इसे बालू पर उकेरा या फिर रिकॉर्ड किया। The wind would have blow it away by now, ठीक है, अब से, ठीक है, वहाँ से, अब से, the wind would have blown मतलब क्या होता है कि उड़ा ले गई होगी, यानी कि हवा इसे उड़ा ले गई होंगी अब से, ठीक है, हवा अब से इसे उड़ा ले गई होंगी। हाउएवर हालांकि, when you saved my life जब तुम सेव्ड my life मेरे जीवन के बचाए, ठीक है, जब तुम मेरे जीवन बचाए, I recorded it on the rock, ठीक है, मैंने रिकॉर्ड किया ऑन the rock पहाड़ों पे, ठीक है। जब तुम मेरे जीवन को बचाए तो मैंने इसे पहाड़ों पर रिकॉर्ड किया। I it will remains there forever, ठीक है। It will remain वह रहेगा, देयर वहाँ, फॉर एवर यानी कि हमेशा, ठीक है, यह हमेशा वहाँ रहेगा। We have to forget हमें भूलने, हमें भूलना होगा, we have to forget हमें भूलना होगा, the bad things बुरी चीज़ों को, and cherish to good things done to us, ठीक है, और अपने साथ किए गए अच्छे कामों को संयोजना होगा, ठीक है। हमें बुरी बातों को भूलना होगा और अपने साथ किए गए अच्छे कामों को हमें संयोजना होगा, ठीक है। इसी के साथ ये स्टोरी आपका समाप्त होती है। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बतलाइएगा, और मिलते हैं किसी शानदार स्टोरी के साथ। तब तक रखें अपना ख्याल, बहुत सारा प्यार, धन्यवाद, thank you so much.